नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है Manoj Ki Filmi Duniya में। हिंदी सिनेमा में बॉलीवुड कलाकार राजकुमार का काफ़ी बड़ा नाम रहा है। फिल्मों में उनकी एक्टिंग और डायलॉग्स के लाखों दर्शक कायल थे। फिल्म इंडस्ट्री में राजकुमार के किस्से भी सुनने को मिलते हैं। बॉलीवुड की खूबसूरत अदाकारा मीना कुमारी के साथ भी उनके कई किस्से हैं। ट्रेन के एक अपार्टमेंट में एक अजनबी पर्चे पर लिखता है, आपके पाँव बहुत हसीन हैं, इन्हें ज़मीन पर मत उतारना, मैले हो जाएंगे। उस पर्चे को मीना कुमारी के पैरों की उंगलियों में फंसाकर वो अगले स्टेशन पर उतर जाता है। फिल्म पाकिजा के इस सीन में दिखे ये अजनबी थे एक्टर राजकुमार। जी हाँ दोस्तों, यह वही राजकुमार थे जो फिल्मों में अपनी डायलॉग डिलीवरी की वजह से जाने जाते थे। वैसे तो मीना कुमारी का नाम कई लोगों से जोड़ा गया। सुना जाता है कि फिल्म बैजू बावरा के निर्माण के दौरान एक्टर भारत भूषण ने भी अपने प्यार का इजहार मीना से किया था। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ते हैं। राजकुमार को तो मीना कुमारी से इतना इश्क हो गया कि वो मीना के साथ सेट पर काम करते समय अपने डायलॉग्स तक भूल जाते थे, बस मीना के मुंह की तरफ ही ताकते रहते थे। पाकिजा में पहले धर्मेंद्र को साइन किया गया था, लेकिन उन दिनों मीना और धर्मेंद्र के अफेयर के चर्चे हर जुबान पर थे और इससे चिढ़कर उनके पति कमाल अमरोही ने धर्मेंद्र को पाकिजा से निकालकर उनका रोल राजकुमार को दे दिया था। लेकिन यहाँ भी उनके साथ धोखा हो गया। राजकुमार का दिल भी मीना कुमारी पर आ गया। कहते हैं कि मीना कुमारी के साथ ट्रेन वाले सीन को करते हुए पहली बार जब राजकुमार ने करीब से मीना के पैरों को देखा तो वो मीना कुमारी की खूबसूरती के मुरीद हो गए थे। कमाल अमरोही को राजकुमार से भी जलन होने लगी थी और उन्होंने फिल्म में दोनों के बहुत ही कम सीन साथ में करवाए। लेकिन फिल्म का एक गाना बेहद रोमांटिक था और उसे फिल्माया जाना भी बहुत ज़रूरी था। कमाल ने मीना की आंखों से ही प्यार बरसाने की कोशिश करवाई थी। दोनों को साथ में ज़्यादा ना दिखाकर खूबसूरत रोमांटिक मौसम और नज़ारों पर ज़्यादा फोकस किया गया था। वो गाना था, चलो दिलदार चलो, चांद के पार चलो।
पाकिजा में यह युगल गीत तब आता है जब कैंप में दोनों की पहली बार मुलाकात होती है। इसके बाद कमाल अमरोही ने राजकुमार को अपनी किसी फिल्म में नहीं लिया। राजकुमार और मीना कुमारी ने दिल अपना और प्रीत पराई में भी काम किया, लेकिन कहते हैं कि फिल्म काजल उन्होंने मीना के साथ इसीलिए की थी क्योंकि इसमें उनके साथ उन्हें रोमांस का खूब मौका मिल रहा था। फिल्म काजल का एक बेहद रोमांटिक गाना छू लेने दो नाजुक होंठों को, कुछ और नहीं है जाम है ये, कुदरत ने जो हमको बख्शा वो सबसे हंसी इनाम है ये, उन पर और मीना कुमारी के बीच फिल्माया जाना था, लेकिन निर्माता निर्देशक राम माहेश्वरी राजकुमार से यह कहने में हिचक रहे थे। लेकिन जैसे ही राजकुमार के कानों में यह बात पड़ी, कहते हैं कि वो उछल पड़े थे और बोले थे कि कौन नहीं चाहेगा मीना जी के साथ रोमांस करना। इस फिल्म में धर्मेंद्र भी थे, लेकिन मीना और राजकुमार ने खूब सुर्खियां लूटी थीं। अब बात करते हैं दोस्तों साल 1972 में रिलीज हुई फिल्म पाकिजा के प्रीमियर की। प्रीमियर वाले दिन राजकुमार ने जैसे ही मीना कुमारी को देखा, वो मीना को देखते ही उनके हाथों को चूमकर उन्होंने उनका स्वागत किया और फिर मीना कुमारी के बगल में जा बैठे। लेकिन यह देखकर कमाल अमरोही बेहद नाराज हो गए थे और इसी नाराजगी की वजह से उन्होंने दोबारा कभी राजकुमार के साथ कोई फिल्म नहीं की। दोस्तों, मैं अपना वीडियो यहीं समाप्त करता हूं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को tata bye bye, take care.